ਤੇਰੇ ਨੀ ਕਰਾਰਾਂ ਮੈਨੂੰ ਪੱਟਿਆ, ਤੇਰੇ ਨੀ ਕਰਾਰਾਂ ਮੈਨੂੰ ਪੱਟਿਆ, ਦੱਸ ਮੈਂ ਕੀ ਪਿਆਰ ਵਿੱਚੋਂ ਖੱਟਿਆ, ਤੇਰੇ ਨੀ ਕਰਾਰਾਂ ਮੈਨੂੰ ਪੱਟਿਆ।
Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? आज की वीडियो में आप लोग साथ शेयर करूंगी बहुत ही ज्यादा सिंपल वाला मेकअप लुक। अगर आपको लड़के वाले देखने आ रहे हैं तो आप कुछ इस तरह से सिंपल सा मेकअप लुक कर सकते हो। इस लुक को आप कॉलेज में और ऑफिस वगैरह भी आप कैरी कर सकते हो। अगर आपको घर पे थोड़ा सा तैयार होने का मन करता है तो आप ऐसे ही तैयार हो सकते हो। देख दिखाई की रस्म के लिए मैंने एक और मेकअप लुक अपलोड किया था ग्रीन सूट में, बनारसी ग्रीन सूट में। उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। उसमें मैंने ना पूरा मेकअप किया था, लाइक पूरा पार्टी टाइप्स मेकअप किया था। कुछ लोग कह रहे थे वो दी ज्यादा मेकअप है, आप हमें सिंपल सा लुक शेयर करो। तो डियर, आज आप ही लोगों के लिए ये वाली मैंने वीडियो अपलोड की है। सारे प्रोडक्ट्स के परचेज लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, तो आप एक बार देख लेना। आउटफिट की बात करें तो बहुत ही ज्यादा ब्यूटीफुल वाला ऑफ वाइट कलर का ये कुर्ता है। ये आजियो हॉल मैंने शेयर किया था, तो ये उसी के कपड़े हैं, ये आजियो के। मैंने इसको फिटिंग नहीं करवाया हुआ, जस्ट पीछे से ना सेफ्टी पिन से मैंने इसको कर लिया था और जस्ट मैंने दो चार फोटोज वगैरह ले ली। प्लाजो की बात करें तो आजियो का ही एक और कुर्ता सेट था रेड कलर का, तो उसी का मैंने प्लाजो टीम अप किया है। लिंक आपको मैं दोनों चीजों का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप जाके चेकआउट कर लेना। ये कुर्ता लेना चाहते हो तो जरूर लो, बहुत ही ज्यादा अच्छी क्वालिटी का है। बाकी ज्वेलरी की डिटेल्स अभी मैं आपको दूंगी। सबसे पहले मैं यूज करूंगी THANK YOU FARMER का ट्रू वाटर डीप टोनर। ये टोनर और सीरम मिक्स वाले इसकी कंसिस्टेंसी मुझे काफी पसंद है, मेरी स्किन को सूट करता है, स्किन एकदम हाइड्रेटेड हो जाती है। टोनर जरूर लगाया करो, आपके जितने पोर्स होते हैं वो मिनिमाइज होने लग जाते हैं। एंड फिर मैं यूज करूंगी गुड वाइब्स का rosehip serum, one of the best product है गुड वाइब्स का। अगर आपने नहीं ट्राई किया आप जरूर ट्राई करो, मुझे पर्सनली बहुत सूट करता है, सिंपल सी बात है, मुझे बहुत सूट करता है। एंड फिर मैं यूज करूंगी Mamaearth का bye bye blemishes face cream. अगर आपकी दाग धब्बे हैं फेस के ऊपर तो आप ये वाली क्रीम यूज कर सकते हो। इसका रिव्यू ऑलरेडी मेरे चैनल के ऊपर है, बट मैं फिर से इसका रिव्यू कर दूंगी। एंड uh, फिर मैं अप्लाई कर रही हूँ बायोटिक की बायो बेरी लिप बाम। अच्छे से अपने लिप्स को मैं लिप बाम अप्लाई कर रही हूँ ताकि मेरे लिप्स सॉफ्ट हो सके। फिर मेरे पास ये ब्लू हेवन का प्राइमर, मैं बस खत्म ही होने वाला एक्चुअली, थोड़ा सा ही रह गया है। बहुत अच्छा वाला प्राइमर है। इसके साथ मैंने अपना पार्टी फंक्शन वगैरह भी अटेंड किया हुआ है, तो मुझे पता है कि ये काफी अच्छी प्राइमर और लंबे समय तक टिका रहता है। फिर मैं यूज करने वाली थी एक्चुअली निका के की परफेक्शन बीबी क्रीम, लेकिन जब मैंने इसको अपने हैंड्स के ऊपर अप्लाई किया तो इतना डार्क कलर था यार इसका, लाइट मीडियम वैसे इसका शेड है, बट ये मेरी स्किन के साथ तो बिल्कुल भी नहीं जा रहा था। फिर मैं आज यूज करने वाली हूँ LotusMakeup का ब्राइट, LotusMakeup का एक्सप्रेस ग्लो और इको स्टे काजल, ये एक ही कॉम्बो की पैकेजिंग में आती है। पर्पल हॉल में मैंने वैसे आपको ये वाले प्रोडक्ट्स दिखाए हुए हैं। आज मैं फर्स्ट टाइम इसको यूज करने वाली हूँ। क्लिप को मैं ओरिजिनल स्पीड पे ही रहने दूंगी ताकि अलग से तो देखो मैं इसका रिव्यू नहीं कर सकती, नहीं करूंगी, तो आप इसी में देख लो इसका रिव्यू। मुझे ये काफी पसंद आया, ज्यादा नहीं मैंने लिया, देखो थोड़ा सा लिया, बाकी का हाथ के ऊपर ही छोड़ दिया मैंने। अच्छी तरह से मैं स्प्रेड करूंगी ताकि आप लोग देख सको। वैसे भी ये वाला जो मेकअप था ना मुझे बहुत बेसिक वाला मिनिमम वाला रखना था, एकदम मुझे ओवर नहीं करना था इसको। ठीक है, तो देख सकते हो आप, बहुत ब्यूटीफुली ब्लेंड हो गई, हाथों के साथ ब्लेंड हो गई और चिपचिप भी नहीं कर रही थी। हर एक स्किन टाइप को ये सूट कर जाएगी। और अगर आप इसको और बिल्डअप करना चाहते हो तो आप बिल्डअप कर सकते हो, अगर आप और लगाना चाहते हो ना तो आप और लगा सकते हो। मतलब डेली के लिए बिल्कुल सही वाला प्रोडक्ट था। अब मैं यूज करने वाली हूँ लैक्मे एब्सोल्यूट का ये कॉम्पैक्ट पाउडर है। मेरा शेड है जीरो थ्री गोल्डन मीडियम। अच्छे तरह से मैं पाउडर सेटिंग कर लूंगी। और गाइज ये वाली क्रीम अगर आप लेना चाहते हो ना तो आप जरूर लो, आपको अच्छी लगेगी, डेली के लिए आपको अच्छा लगेगा ये। फिर मैं यूज कर रही हूँ मोडा की चॉकलेट न्यूड्स पैलेट है, अपने मैंने आईब्रोज को फिल करना है। ये अगर आप ब्रश सोच रहे हो तो मिनीसो का ब्रश है, अमेज़न से मैंने लिया था। अपने आईब्रोज को फिल करूंगी बहुत नेचुरली, ओवरडन नहीं करना, हल्का फुल्का जस्ट शेडिंग करनी है जहां पे भी आपको लगता है आपके बाल नहीं है ना, हेयर्स नहीं है आईब्रोज के वहां पे। अब मैं क्या ले रही हूँ, ये इको स्टे काजल लोटस का, और एकदम देखना भी कैसे चलेगा, बटर की तरह चलता है। मतलब मैंने पहली बार यूज किया इसको, एकदम मस्त चला था, मुझे बड़ा पसंद आया। हाँ एक चीज है इसमें यार, इसको शार्प करना पड़ता है आपको, ये मतलब रिट्रैक्टेबल नहीं है। तो बस अब देख, अच्छा ये मैं आपको दिखा रही थी यहाँ पे कि अपर वाटर लाइन पे आप कैसे काजल लगा सकते हो। आपने जस्ट अपनी आईज को हल्का सा लिफ्ट करना है, ज्यादा नहीं, हल्का सा। एंड आप देखो आराम से, ये मुझे किसी ने पूछा था एक्चुअली कि दी आप कैसे अप्लाई करते हो, मेरे से तो होता नहीं है, तो आप इस तरह से अप्लाई कर सकते हो। अब मैंने डार्क ब्राउन कलर लिया जिसके साथ आईब्रोज को फिल किया था। लोअर वाटर लाइन को मैं स्मज कर रही हूँ, स्मज इसलिए करना है ताकि आपका काजल फैले नहीं, और बहुत लाइट सा आपने स्मज करना है, ज्यादा आपने ओवर नहीं करना। लैशेस को कर्ल कर रही हूँ, वेगा का लैश कर्लर है, अमेज़न से लिया था। लैक्मे आइकॉनिक कर्लिंग मस्कारा है, बड़ा प्यारा वाला मस्कारा यार, मतलब देख सकते हो कितने, अब आपके सामने ही है, कितने प्यारे तरीके से मस्कारा लग रहा है। और ये वाटरप्रूफ नहीं है तो आप इसको डेली भी यूज कर सकते हो। और इससे ना ओवर वाली लुक नहीं आती, मतलब बड़ी नेचुरल वाली हल्की फुल्की वाली लुक आती है, तो डेली के लिए बड़ा अच्छा है, कॉलेज के लिए, ऑफिस के लिए, जो अभी मैं फंक्शन बोल रही हूँ, अगर आपको देख दिखाई वाली कोई रस्म है उसके लिए बहुत अच्छा है। निका के का ब्लश है, बहुत लाइट सा मैं ब्लश लगा रही हूँ, कोरल वाला साइड आपने लगाना है, मजेंटा वाला नहीं। बड़ा ही बेसिक वाला ब्लश लगा, आप देखो मैंने लगाया नहीं लगाया एक जैसा लग रहा है फेस के ऊपर। हल्के से मैंने लिप बाम को रिमूव कर लिया, मेकअप सेटिंग स्प्रे करना भूल गई थी तो बस वही कर रही हूँ मैं। वेट एंड वाइल्ड का मेकअप सेटिंग स्प्रे है, हल्का सा आप जरूर स्प्रे करो। Faces Canada की लिपस्टिक है ये, और ये जो शेड है I guess earthy to natural earth करके है, शेड नंबर फिफ्टीन। बड़ा ही प्यारा वाला न्यूडी ऑरेंजी ब्राउन सा शेड है ये। एक्चुअली मुझे ऐसा फील होता है मेरे ऊपर ना ये वाले शेड्स ज्यादा अच्छे लगते हैं, I don't know. चलो अच्छे से मैं इसको लिपस्टिक को लगा रही हूँ, एंड लगाने के बाद ना मुझे थोड़ी सी ज्यादा लग रही थी तो मैं टिश्यू लेके ना इसको थोड़ा सा रिमूव कर लूंगी।
उसके बाद मैं क्या करूंगी, एक बार हल्की हल्की फिर से डैब करूंगी एंड फिर फिंगर्स के साथ हल्का सा भी डैब करूंगी ताकि लिपस्टिक भी रहे लेकिन ज्यादा ना वो लगे, ठीक है। तो चलो अब थोड़ा सा हेयर स्टाइल कर लेते हैं। हेयर स्टाइल के लिए गाइस कुछ भी नहीं किया मैंने, <laughs> सिर्फ मैंने एक टिक टैक वाला पिन लगाया, दैट्स इट. और मैंने कुछ भी नहीं किया क्योंकि मुझे कुछ समझ ही नहीं आ रहा था। सिंपल ही रहना होता है। अगर आप इसको टाई करना चाहते हो आप इसको भी पीछे पोनी कर सकते हो बस। और उसके बाद इयरिंग्स के लिए ज्वेल्स गैलेक्सी के इयरिंग्स से मैंने एक बार रिव्यू किया था ना, इनका दो तीन बार एक्चुअली रिव्यू किया हुआ है। तो ये ना एक मतलब बहुत सारे इयरिंग्स का एक छोटा सा पैकेट था, ये वो चीज है। तो आपको मैं लिंक जरूर प्रोवाइड कर दूंगी, लिंक मेरे पास है, अमेज़न का लिंक है, मैं आपको डाल दूंगी। और ये कड़े हैं, ये भी ज्वेल्स गैलेक्सी के कड़े हैं, ये सब कुछ मुझे उन्होंने सेंड किया था एक बार रिव्यू के लिए। तो बस वही हल्का फुल्का देखो डाला मैंने, इतना ओवर असेसरी भी नहीं आपने डालनी है, हल्की फुल्की सी, ठीक है। एंड फिर मैं जस्ट ये सिंपल, अगर आप चाहते हो लगा लो, नहीं चाहते तो मत लगाओ। मरून कलर की छोटी सी बिंदी है, बिंदी लगाने से ना एक अलग ही फेस के ऊपर रौनक आ जाती है, मुझे ऐसा फील होता है। बताओ कमेंट करो किसको किसको ऐसा फील होता है। एंड आप देखो बिंदी लगाने से एक अलग ही चार्म आ जाता है फेस का। तो यही मेरा फाइनल लुक है। ऑफिस पे करो, कॉलेज में करो, या फिर अगर आप
ਮੇਰੇ ਅੱਗੇ ਆ ਕੇ ਨਾ ਬਲੈਂਕ ਹੋਇਆ ਕਰ, ਨਾ ਹਰ ਇੱਕ ਕੁੜੀ ਨਾ ਫਰੈਂਕ ਹੋਇਆ ਕਰ। ਜੋ ਵਿਗਾੜਦੇ ਆ, ਜੋ ਵਿਗਾੜਦੇ ਆ, ਜੋ ਵਿਗਾੜਦੇ ਆ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਸਰਦਾਰ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਚਾਰ ਪੰਜ ਖਾਸ ਤੇਰੇ ਯਾਰ ਐ।